आज किसी वीडियो में बात करने माला है कि जो लड़की है, जो आपकी वेल्फिंड है, जो आपकी पार्टनर है, वो आपसे छुपके ना किसी और से बात की, किसी और को कॉल की, मैसेज की, चैट की, वीडियो कॉल की, उसके साथ सब कुछ हो गया है उसका, ये वीडियो आप आप से छुपके ना किसी और से बात की, किसी और को call की, message की, chat की, video call की, उसके साथ सब कुछ हो गया उसका, ये video ना आपके लिए है, बहुत powerful, बहुत amazing इस video को ना सुरू से लेके, last तक जलू देना चली वडियो को start करते हैं, देखो यार जो लड़की है ना वो आप से कि आपको बिना बताये, किसी और से बात की, किसी और को call की, message की, chat की, उसके close गई, वो ना अपने life में किसी third person को लेके आई, और इतना ही नहीं, उसके साथ उसका सब कुछ हो गया, अब वो लड़की ना आपसे माफी मांग रही है, रिक्रेस्ट कर रही है, आपके सामने हा आपको जो चीट मिला है, आपको जो दोखा मिला है, आपको जो दिल तोड़ा गया है, आपको जो बेवकुप बनाएगा, आपके feeling emotions का धजिया उडाया गया है, नहीं समझ पा रहे हो किसको चूज करें, इसका सिर्फ एकदम hard and solid solution, आपना इधार जाओ, रखी कितना रो रह है, लगी कितना request कर रही है, का समखा रही है, माफी मांग रही है, doesn't matter, छोड़ दो उसे, एक बात याद रखना यार, cheating ना always choice होता है, ध्यान से समझना, वीडियो बहुत powerful, बहुत amazing है, इस वीडियो को नस लास तक देखना यार, कभी भी ने कोई भी इंसान अगर आपको य mistake cheat किये हैं, आपको by mistake गलती से cheat कर दिये, मेरा मर्जी नहीं था, सामने वाला इंसान हमें force किया, है ना, हमें जोर दबरदस्ती, बार बार हमें request कर रहा था, हमसे बात करने के लिए call कर रहा था, message कर रहा था, वो मेरे पास आ रहा था, वो हमें blackmail कर रहा था, हम मजबूरी वस उससे बात की, उसके बातों को मत सुनना यार, एक कान से सुनना, दूसरे कान से निकाल देना, क्योंकि एक बात या जखना यार, कभी भी किसी के लिए ये मजबूरी नहीं होती है, कि उसको ना चीट करना पड़े, कभी भी ना किसी के लिए ये मजबूरी नहीं होती है इस से घटिया, ड्रामा, नोटंकी मैंने आज तक में देखा अगर आपको कोई भी परसन, कोई भी लड़की अगर ये बहाना चिपकारी है आपको और आप उसके आंसों के तरफ जा रहे हो, है ना, थोलो सब भी घल जा रहे हो सोच देख उसको एक मौका दो, आपकी ये जिन्दगी के सबसे बड़ी गल्ती है, अगर वो इनसान छोटी मोटी जुट बोला होता है ना, छोटी मोटी गल्ती की होती तो उसकी माफी है या, इतना बड़ा गल्ती कैसे एकसेप्ट करोगे आज ना उस रड़की को पता चल गया, उसको ना ये फील हो रहा है कि सामने वाला इनसान को मेरा ये सब बात कैसे पता चल गया उसको इसले नहीं बुरा लग रहा है कि वो चीट की है उसको इसले बुरा नहीं लग रहा है कि वो किसी और क्या सोके चली है नहीं या, doesn't matter अगर ऐसा लगता ना तो वो किसी भी third person से बात करने से पहले ही उसका हाथ परिकाप जागा नहीं कापा ना वाच परीकाप ने कीए बहुत दूर की बात है उस लड़की को जरा सा सरम नहीं आया जरा सा थीटीरे संग नहीं आया जरा सा आपके फीलिंग आपके emissions के बारे मैंने सोची आपको जुट बोलती रही लगातार बहुत दिनों कई दिनों कई महीनों तक उसका क्या है यार वो सब कहा चला गया और आप सोच रहे हो उसको एक मौका देते नहीं यार आपके सबसे बड़ी गलती है इसको confusion को एक दम clear करो बहुत सारे लोग बहुत सारी लड़के हमसे question पूछते हमें समझ नहीं आता कि मैं उनको कितना समझा हूँ मैं हर एक वीडियो में एक चीज़ बोला हूँ कि किसी का इंटेंशन है अगर चीट करना उसका नियत है उसका अफितरत है उसका आदत बन गया वह इंसान जिंदगी में कभी नहीं सुदरेगा यार आप यह लेक के रख लो उससे इतना जल्दी हो सके दूर हो जाओ दरवाइ वो लड़की ना आपका लाइफ को हिल मना के रख देगी वो लड़की अगर आपके पास आज रिक्वेस्ट कर रही है माफी मांग रही है तो इसलिए नहीं कि उसको अपने गलती का एसास हो गया बलकि इसलिए ना कि वो लड़की के बारे में आप जान गया सच्छाई है इसलिए वो लड़की ना बहुत चुप चुप के जो गेम कर रहे थी वो नहीं कर पाई वो सर्मिन्दा है इस बात से ना कि आप जान गयाए इसलिए नहीं कि वो ना आपो चीट की नहीं या मैं सिर्फ एक बात जानता हूँ, अगर कोई लड़की आपके लिए loyal है, honest है, अच्छी लड़की है, सही है, वो लड़की ना कभी किसी से बात करना तो बहुत दूर की बात है यार, इस से एक सहग तो मतलब हटा दो उसको, एकदम side करो, अगर कोई उसको कोई approach कर रहा है, first time बात करने कोसिस कर रहा है, उसको contact करने कोसिस कर रहा है, उसको तुरत block करेगी, उसको तुरत माना करेगी, first day, second, third, fourth day नहीं, first day उसी time, उसी moment, strong decision लेगी, कड़ा action लेगी, आपको बताएगी, आपको तो पता ही नहीं था ना, आपको पीछे कितना game चल गया, और आप फिर उ एक के साथ वो लॉयल रही नहीं सकता, आप उसके लिए नए अपना दिल निकाल के रख दो, उसके लिए रोग रगड़ा, उसके लिए सब कुछ करो, उसके लिए ना आप जो जान तक देना के लिए बात अगरा है, तो उसको नहीं फरक पड़ेगा, यार वो फिर भी नहीं कंट्रोल कर सकती है आपका इमोशन्स आपका जो उसके प्रती प्यार है ना इस वज़स से ना फो लड़के भी रो रही है उसको थोड़ा सा फील हुआ होगा बुरा इतना हाईली अदर्वाइस ना फरक तक नहीं पड़ रहा हो उसको यह रियालेटी बहुत सारे से लो बाट बता रहे हैं एक दम लिहांद समयना कैच करना अगर उसको फिर से रिलेजनसीप में लेला है फिर से उसको एकसेप्ट कर लिए फिर से कोसिस कर रहे होगे सब कुछ पटरी पर आये स्टार्टिंग का कुछ दिन तो नॉर्मल रहेगा अच्छा नहीं रहेगा नॉर्म पल रहेगा लेकिन कुछ दिन के बात वो सारी पास्ट में उसके कीव घलतियां जो किया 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 कहा तक बात किये कैसे घए कवा तुम लोग के बीच में कैसे हुआ यह इसको आप रोकी नहीं सकते और जब यह सब चीज आप डिस्कस करने लगोगे, आप इतना mentally imbalance हो जाओगे, disturb हो जाओगे, आपका जो mental level है उना, peace जो है, आपका सांती, सब disturb हो जाएगे, क्या करना चाहते हूँ? जो भी आपका career है, आपका job है, study है, सब कुछ खतम हो जाएगा, दविन हो जाएगा, फिर आपको इससे बाहर निकलने में महीनों दिन लग जाएगा, और बहुत सारे लोग तो सालों तक ने निकल पाते हैं, यह reality है, मैं आपको नापका future दिखा दे रहा हूँ, अभी एकदम यही आपका future है, अगर फिर भी आपको लगता है यार, कि नहीं, आप उसको accept करोगे, आपकी मर्जी है, आपका choice है, आपका life है, मेरा काम था advice देना, मेरा काम था आपको हकीकत से रूबरू कराना, आपका future आने वाला है, उसको को दिखा देना, मैंने वो किया, वैसी लड़की को कभी दुबारा मौका नहीं देना चाहिए, छोड़ दो, आज ही, अधर्वाइज ना, बहुत अपसूस करोगा मेरे दोस, ठीक है, उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो अचले के वीडियो क्लाव जरूब करेंगे, इस वीडियो को सेर करेंगे, अपने दोस्ति यार फ्रेंड से ना, WhatsApp, Guru, Instagram, Facebook, हर जगा सेर करो, कोई लड़की आपके साथ कि उसको ये वीडियो जरूब किसी लड़का के साथ ऐसा होगा, उसको ये वीडियो सेर करो, और अगर आपके लाइप सेरीट, रिलेशनिप सेरीट, कोई भी प्रोब्ल्ब्लम तो मेरे चनल बे हर एक टॉपिक वीडि में लेगे ठीक है, तो फिर आज के लिए नहीं तो हमें मिलते हैं, नेक्स्ट अब्रीव हम तुला गुड़कार, टेक क्यार।